हमारे सवाल sebi की chairperson की कुर्सी से हैं, इस संस्था से हैं, क्योंकि कोई भी हितों का टकराव जब होता है तो उसका खामियाजा, उसकी कीमत करोड़ों उन लोगों को, मिडिल क्लास के उन लोगों को चुकानी पड़ती है जो शेयर मार्केट में निवेश करते हैं। अब मैं अपनी आज की खुलासे पे आता हूं। अ, मेरे साथियों को कहूंगा कि अब स्लाइड को आगे बढ़ाएं। पहला खुलासा तो ये कि 2017 से तेईस, तेईस के बीच में Madhabi ji whole time member और उसके बाद sebi की chairperson की हैसियत से, तभी बन चुकी थी होल टाइम मेंबर 17 में, लिस्टेड सिक्योरिटीज में ट्रेडिंग कर रही थी। आप टेबल दिखाइए, ये टेबल है 17-18 का टेबल आपके सामने है। चार करोड़ बहत्तर लाख, अठारह उन्नीस में उन्नीस करोड़ चौवन लाख, उन्नीस बीस में दो करोड़ छह लाख, बीस इक्कीस में छह करोड़ इक्यानवे लाख। ये आपके सामने है। टोटल छत्तीस करोड़ छियानवे लाख, लगभग सैंतीस करोड़ की उन्होंने ट्रेडिंग लिस्टेड सिक्योरिटीज में की है। आप कहेंगे तो क्या हुआ? तो उसका जवाब यह है कि ये भी सेक्शन 6, ये सेक्शन 6 इसमें है, आपको मैं दे रहा हूं, of SEBI's code on conflict of interest for members की अवहेलना है। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ये वायलेशन है, ये सीधे सीधे वायलेशन की कैटेगरी में आता है। आप अपने जवाब में लिखती हैं मैंने बता दिया था, माफ कीजिएगा। मुझे याद है लेटरल एंट्री पहले हुई थी, दामोदरन ना, नाम के एक अधिकारी थे, अफसर थे, 50 शेयर थे उनके पास एसबीआई के, उन्होंने वो लौटा दिए, वो रख बाहर कर दिए, फिर उन्होंने वो ऑफिस लिया। तो ये उदाहरण होता है। तो आप ये कह दें कि मैंने सूचित कर दिया, किसको किया किसको नहीं किया, उससे मायने नहीं रखता। फिर आप अपनी डिग्रीज बताएं, मायने नहीं रखती। पूरा सम्मान है आपकी डिग्रीज को, मेहनत की होगी आपने उन डिग्रीज को पाने के लिए। We are not questioning all that. We are questioning what were you doing? Why were you lying when you said it was a dormant company? Agora was a dormant company. It was not dormant. It was getting consultancy. Then the other lie yesterday I saw, we'll give you a detailed response in a few days on her response. The other lie we saw yesterday, कि जब मैं अपना घर किराए पे दे रही थी, मुझे नहीं मालूम था कि वो कंपनी वोकहार्ट से रिलेटेड, आप sebi में हैं।
आपको तो अपने ऑफिस को एक पीए को क्या पियोन को बोलना है कि जरा चेक करना गूगल पे ये कंपनी किसकी है। हमें मालूम पड़ गया, आपको मालूम पड़ने में देर हो गई, ये कैसे मान सकते हैं? फिर आप ही में से कुछ खुलासा किसी ने पिछले हफ्ते किया कि उस घर में कौन रहता था, वोकहार्ट के अपनी वो जो फैमिली है उन्हीं के पास वो घर है। तो हमारे सवाल तो ये हैं। तो ये मैंने आपको बताया कि 17 से 23 के बीच में, वो टेबल फिर से एक बार दिखाइए, ये इनकी लिस्टेड सिक्योरिटीज में इन्होंने ये ट्रेडिंग की है। अब नंबर दो, 17 से 21 के बीच में माधवी जी के पास कुछ फॉरेन एसेट्स थे। हम पूछना चाहते हैं कि पहली बार आपने इन फॉरेन एसेट्स के बारे में सरकार की किस एजेंसी के सामने ये सूचना दी थी? When was the first time she declared these foreign assets to which agency of the government? ये हमारा बड़ा स्पष्ट सवाल है। और फिर से कह रहा हूं, आपकी डिग्रीज को हम रिस्पेक्ट करते हैं, तो डिग्रीज के अलावा का जवाब दीजिएगा। Is it true that Miss Madhabi P. Buch was actively involved in Agora Partners PTE Singapore as she was the signatory in the bank account? आपने कहा आपका कोई मतलब नहीं था, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कि क्या Madhavi ji Agora Partners PTE Singapore, Agora Advisory तो हिंदुस्तान की कंपनी है, अगोरा पार्टनर्स पीटीई सिंगापुर की कंपनी है, क्या आप उससे संबंधित थी? क्या आप उसके बैंक अकाउंट में हस्ताक्षरकर्ता नहीं थी? Weren't you a signatory to the bank account of Agora Partners PTE Singapore? बड़े स्पष्ट सवाल हैं।